Morning children. Children, I hope you all are doing good. बच्चों, आज हिंदी व्याकरण में हम पढ़ेंगे अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। जैसे आप चित्र में देख रहे हैं, यहाँ पर लकड़ी का काम हो रहा है और जो लकड़ी का काम करता है उसके लिए एक शब्द है बढ़ई। इस पिक्चर में आप देख रहे हैं बच्चे स्कूल जा रहे हैं, तो जहाँ बच्चे पढ़ने जाते हैं उस जगह को कहते हैं इंग्लिश में स्कूल और हिंदी में विद्यालय। इस तस्वीर में आपको क्या दिख रहा है बच्चों? डॉक्टर जो है वो रोगी का इलाज कर रहा है, तो जो रोगी का इलाज करता है उसके लिए एक शब्द है डॉक्टर। इस चित्र में आप देख रहे हैं किसान जो है वो हल जोत रहा है, तो जो खेत में काम करता है उसके लिए एक शब्द है किसान। आइए अब इन शब्दों को हम पढ़ेंगे। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द का प्रयोग करना ही अनेक शब्दों के लिए एक शब्द कहलाता है। जो वाक्य बहुत लंबा है और उसे हमें एक शब्द में बोलना है तो उसके लिए हम एक शब्द का प्रयोग करेंगे। जैसे जो पढ़ाती है अध्यापिका, जो कपड़े सिलता है दर्जी। निम्नलिखित शब्दों के लिए एक शब्द लिखो। नंबर वन, जो पढ़ा लिखा ना हो। बहुत से लोग ऐसे हैं जो कभी भी स्कूल नहीं गए, तो उनके लिए एक शब्द है अनपढ़। साथ पढ़ने वाला, जो आपके साथ बच्चे पढ़ते हैं वो आपके क्या हैं? सहपाठी। शहर में रहने वाला, बहुत से लोग ऐसे हैं जो गांव में रहते हैं और बहुत से लोग शहर में रहते हैं, तो जो लोग शहर में रहते हैं उनको कहते हैं शहरी। जो कभी ना मरे, अमर। हमारे देश में बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको लोग आज भी याद करते हैं, जैसे नेताजी सुभाष चंद्र बोस, शहीद भगत सिंह, गांधी जी, नेहरू जी, तो ये हमारे दिलों में आज भी अमर हैं। लकड़ी का काम करने वाला, जैसे मैम ने आपको चित्र दिखाया था, बढ़ई। खेत में काम करने वाला, किसान। जहाँ बच्चे पढ़ने जाते हैं, विद्यालय। रोगी का इलाज करने वाला, डॉक्टर। इन पूरे काम को आपको कॉपी नंबर फाइव में करना है। अब सब बच्चे Hindi Writing की बुक निकालेंगे। Hindi Writing की बुक में पेज नंबर सेवन पर आप सुंदर शब्दों में जो जो शब्द दिए गए हैं इनको लिखेंगे। चढ़, बस, घर, पर, चल। जितने शब्द दिए गए हैं बार बार लिखेंगे पेज नंबर सेवन में बहुत सुंदर और साफ लिखाई में। Okay children, stay home, stay safe.